नमस्कार दोस्तों मैं राओर निश्रा और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वाकित करता हूँ आपके अपने चैनल माई पाट साला में और पाट साला रिल्वेक दाम में रोज की तरह आज भी आपके लिए करेंट एफेस लेकर आगया है और आज का जो करेंट एफेस है उसका एक important question आपके स्क्रीन पर है कि समर्थन मूली पर समर्थन न्यूनतम समर्थन मूली यानि कि minimum support price पर गेहू खरीदने के मामले में कौन सा राजय पहले इस्थान पर आया ह चर्चा जरू करेंगे लेकिन आप तारीक है 11 जुन और आज के जो important current affairs है उसकी ओर चलते हैं सबसे पहली जानकारी जो है वो कुछ खास मलब अच्छी नहीं है बूरी जानकारी है बूरी क्या मलब दुरगटना की जानकारी है असम में एक तेल के कुए में आग लग गई है क्योंकि वहाँ पर कई दिन से लगाता गैस का रिशाव हो रहा था ऐसे में सिंगापूर की एक फर्म को वहाँ पर बुलाए गया और इस गैस बुजाने के काम में उनको लगाए गया गैस की लपटे इतनी ज़्यादा उची है कि 30 किलो मीटर तक आप बड़े आसानी से इन लपटों को देख सकते हैं अगर आपको याद हो तो दो दिन पहले ही मैंने आपको साइबेरिया की बारे में बताये था जहां पर एक टेंकर 20,000 टन का जो डीजल है वो बह गया है और अंबर नाया नाम की नदी को दूसित कर रहा है तो विलाल अब असम की तरफ चलते हैं असम के तिन सुकिया जिले में इस्थित बागजान तेल का कुवें वैसे अगर आपको याद है या आपने कभी पढ़ा होगी असम का डिगबोई जो छेतर है नोहार कटिया जो छेतर है वहाँ पर तेल उत्पदन होता है तो असम का तिन सुकिया जिले के इस्थित बागजान तेल के कुवें में 9 जून 2020 को भीशन आग लग दे कुवें से पिछले 14 दिनों से अन्यंतित तरीके से गैस का रिसाओ हो रहा था आसपास के लोगों को गैस की जलन भी मैसूस हो रही थी उनकी आपों में जलन वगेरा हो रहा था लेकिन इसका सबसे ज़धा नुकसान सबसे पास में एक नदी है जिसमें डॉल्फिन पाई जाती थी उसको जा हुआ है तो सामनेता इस कुवें से प्रति दिन 2700 पाउंड प्रति वर्ग इंच दाप के साथ असी हजार मानग घंड मीटर प्रति दिन गैस का उत्पादन किया जाता था पर अंदू वर्तमान में गैस रिसाओं की जो दर है वो 4200 पाउंड प्रति वर्ग इंच हो गई है जिसकी वज़े से 90,000 मानग घन मीटर गैस का प्रतिदिन उत्पादन किया जा रहा है कुए में गैस के दवाओ को यदि समय रहते लिया अंतरित नहीं किया गया तो ये कुए में अचानक आघास से भी स्पोर्ट हो सकता है और इससे बड़ा इलाका जो है वो दुरगटना की चपिट में आ सकता है दुरगटना के पीछे कई समभावित कारण बताए जा रहे हैं जैसे प्रॉपर देखबाल नहीं होना, निरेच्छण की कमी होना और हो सकता है कि 14 दिन से अगर आपको गैस का रिसाव हो रहा था तो कम से कम आपको इसके प्रियास तो करने चाहिए इन्हों ने जब सिंगापूर की जो फर्म बुलाई है जो गैस बुजाने में माहिर मानी जाती है उसने जो आग बुझाने में माहिर मानी जाती है वो सिंगापुर की फर्म कह रही है कि हाँ हम बुझा तो देंगे लेकिन इसके लिए कई महीनों तक का समय लगेगा क्योंकि इस तरीके से जो गैस का दबाओ है उसको अचानक से कम नहीं किया जा सकता कहां पर हुई बागजान तेल के कुवें में नौज उनको भीसन आल लग जई थे अगली जनकारी तो चलते हैं अगली जनकारी है उरिशा सरकार ने अपना एक राजिगान प्रस्तुत किया है अपनाया है और ऐसा नहीं कि ये गाना वहां गया नहीं जाता था ये गीत वहां बहुत समय से गया जा रहा है जैसा आप सभी को पताए कि उरिशा जो है अपने लिए प्रथक राजिकी हमेशा मांग करता रहा है प्रथक भासावादी राजिकी मांग करता रहा है तो ऐसे में यह जो गाना है उनकी community को represent करता है जो लोग उडία बोलते हैं तो इस गाने का या इस गीत का जो है राश्टगान जो बना है वो है बंदे उतकल जन्नी को राज्य गान बना दिया गया है या सभी सरकारी कारिक्रमों में राज्य विधान सभा में बिना वादियंत्र के बजाये जाएगा लेकिन अगर किसी स्कूल में समारों हो रहा है कोई बड़ा समारों हो रहा है तो वहाँ पर इसको वादियंत्रों के साथ बजाये जाएगा बंदे उतकल जन्नी एक देजबक्ती कविता है जो सन 1912 में कांता कवी लच्मी कांता महापातर द्वारा लिखी गई थी और ये उडिया बोलने वाले कम्निटी को रेपेजेंट करता है अब गान की बाद चुड़ी है तो क्यों न हम अपने राष्टगान के बारे में कुछ बातें सीख लेते हैं कुछ जान लेते हैं गुर्देयर रवीना टेगोर ने 1911 में एक कविता की रचना की थी जिसमें पांच पद थे और कविता को पहला पद जो है उसको हमने राष्टगान के तौर पर अपनाया है ऐसा कहा जाता है कि रवीना टेगोर जी ने ये जो कविता लिखी जिसे हम राष्टगान के तौर पर जंगरगर्ण मन कहते हैं ये उन्होंने जार्ज पंचम के स्वागत में लिखी दी इसलिए कई बार इससे अधिनायक सब्द को हटाने की मांग उठी है लेकिन खुद रवीना टेगोर ने 1949 में एक पत्र लिखकर ऐसा गोसित किया कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है ये मैंने भारत के लिए ही लिखा हुआ है और खुद इसको खारिश कर दिया था तो ये आप वहाँ अज ऐसी बात है कि जार्ज पंचम के उपर ये कविता लिखी गई जंगरगर्ण मुल्ता बंगाली भासा में लिखा गया है जिसमें संस्क्रत सब्दों की अधिक्ता है और अगर आप गौर करेंगे तो इसमें सिर्फ और सिर्फ नाउन सब्दों का इस्तमाल किया गया है यानि संग्या सब्दों का इस्तमाल किया गया है जन, गर, मन, अधिनायक सभी नाउन है संस्कर्ट निष्ट बंगाली में लिखे गए राष्टगान को उर्दू हिंदी में अनुवाद नेता जी सुभाश्चन बोश ने करवाया इसे कैप्टन आभिदली ने अनुवाद किया और कैप्टन राम सिंग ठाकुर ने इसे कंपोस किया तो ऐसा माना जाता है कि जो धुन आजकल हम जंगल मन की सुनते हैं वादियंदरों की और ये जो कंपोस किया था कि कैप्टन राम सिंग ठाकुर ने किया था लेकिन जिसका जो प्योर नोट है जो इसके म्यूजिक नोट है वो रभिना टैगोर ने ही तियार किये 16 दिसंबर 1911 को इस दिवस में थोड़ा सा भ्रांती है कई किताबों में वेबसाइटों में मुझे 24 दिसंबर भी पढ़ने को मिला है और लेकिन हाल फिलाल इसका जो अधिक्तम जो प्रमारी किताबे हों वापर 16 दिसंबर मिला 16 दिसंबर 1911 को कॉंग्रेस के कोलगाता आजवेशन में इस गीत को पहली बार भारत में गाया गया था बाद में 24 जनवरी 1950 को आधिकारिक तोर पर समिधान सभानी इसको राष्टगान के तोर पर अपनाया था तो राष्टगान के तौर पे कब अपनाये गया? 14 जन्वरी उन्नेस सो पचार और 16 दिजंबर 1911 को कांग्रेस के कोलगाता अधिवेशन में इसको गाया गया था राष्टगान जडगनमन के पूर संस्क्रण को गाने में 52 सेकंड का समय लगता है जबकि इसका जो लगू अथवा संचिप्त रूप है जिसमें हमसे पहली और अंतिम पंक्ति काते हैं उसमें 20 सेकंड का समय लगता है राष्टगान के बोल ददधा धुन सोयम रवीना टेगोर ने आंधपदेश के मदना पल्ली में तयार की थी और आज भी उनके बनाए धुन को ही प्रेयों में लाया जाता है कानून के मुदाबिक राष्टगान गाने के लिए किसी को बात नहीं किया जा सकता राष्टगान गाने अत्वा बजने के तोरण अगर कोई वेक्ति सांती पुर्वक खड़ा रहता है या उसे राष्टगान नहीं आता है तो इसे राष्टगान का अपमान नहीं माना जाता है मतलब ऐसा नहीं है कि आपको गाना ही जरूरी है दूसरा टेगोर की कलम से लिखे राष्टगान जंगर मन को यूनेस्को की और से विस्का सर्वसेश राष्टगान करार दिया गया है यह आपको कई किताबों में पढ़ने को मिलेगा बट यह जानकारी गलत है इसका भी खर्णन जो है वो यूनेस्को ने किया है यूनेसको ने ऐसा कोई बेस्ट एंथम एवार्ड घोसित नहीं किया उन्होंने खुद यह कुद किया था अभी मैंने वाटसर पगेर हम इसको पढ़ा गिया नहीं हमारा जो राष्टगान है वो भी इसका सबसे सर्वसेश राष्टगान है तो यह सिर्फ अपवा है इसके बार में यूनेसको ने पुष्टी की है कि यह था कुछ उन्होंने नहीं किया है 11 सिदंबर 1942 को पहली बार राष्टगान संगीत बद प्रत्तिती जर्मनी के हैंबर्ग सहर में हुई राष्टगान पहली बार गाया गया 16 सिदंबर 1911 को कॉंग्रेस के कोड़का ताइब में लेकिन संगीत बद तरीके से इसको जो गाया गया है वो है 11 सिदंबर 1942 को जर्मनी के हैंबर्ग सहर में तो यह कुछ जनकारी हमारी राष्टगान से जुड़ी और राष्टगान के बारेम जनकारी में क्यों लेकि आया क्योंकि अभी उडिशा ने बंदे उतकल जन्नी को अपना राष्टगान गोचित किया है अब उडिशा की बात चुड़ी है तो उसका current affairs भी देख लेते है उडिशा के important current affairs में आप सभी को पहली जनकरी हिंदी में भी है इसके बाद वली slide में तो आप PDF से इसको पढ़ लीजेगा CM नमीन पटनायक ने उडिशा police transformation project किया है और देश का पहला राजी का पहला virtual police station launch किया देश का पहला virtual police station यानि कि आभासी police station का सुभारम उडिशा में हुआ इसके जरिए motorcycle चोरी या गारी चोरी की जो complaint है वो आप virtually यानि कि बिना थाने जाए लिखवा सकते थे चंदौली जो है ये उत्तर पदेश में है इसको इस बार नीती आयर उन्हें सीर्थ आकांची जिलो की सुची में पहले नंबर पर रखा है और दूसरे नंबर पर उडिशा का बालंगीर आया है सी विजिल और वोटर हेल्प लाइन एप जो है ये आपने सुनी होगी ये दोनों के दोनों जो एप हैं ये e-governance एवाड त्वारा सम्मानित किये गए है 2019 में भुवनेश्वर उडिशा में सी विजिल जो है ये वोटर हेल्प लाइन एप है इसका उलगाटन किया था और ये वहाँ पर खेले गए खेलो इंडिया यूनिवरस्टी के वेटरेन ओडिसी यानि कि अनुभवी ओडिसी डांसर पदमस्री मिंती मिसरा जी का भी निधन हो गया वो ओडिसी डांसर थी इसका आपको याद रखना है कभी कभी कोशन ऐसा बनता है कि मिंती मिसरा का संबंध किस राज्य से है उडिसा से है आठ ताइम के नेशनल एवार्ड बिनन यानि की राष्टी एवार्ड विजेता मनमोहन मोहापात्रा बहुत बड़े आपके फिल्म कार थे उडिसा के और इनका अभी हाली में 89 वर्ष की उम्र में निधन हो गया बिमस्टेक डिजास्टर मैनेजमेंट बिमस्टेक आपदा प्रबंदन मैनेजमेंट एकसाइज जो है ये अभी हाली में बूनेशर में उडिसा में हुए था और नवीन पतनाइक जी ने इसका उड़काटन किया था इंडिया जो है फीपा अंडर 17 वोमेंस वर्ड कप इसकी जो थीम रहेगी वो किक आफ दा ड्रीम रहेगी इसका आपका मेजबानी करने वाला था लेकिन थोड़ा सा डिले हो गया COVID-19 की वज़े से उडिशा भी इसमें पार्ट कर रहा था यानि उडिशा में भी इसके मैच होने थे उडिशा पहला इस्टेट बना है जिसने SHG के लिए डिपार्टमेंट बना दिया और उस डिपार्टमेंट का नाम रखा है मिसन सक्ती SHG क्या होता है? Self Help Group स्वयम सहायता समू ये महिलाओं के ऐसे समू होते हैं जो खुद एक रोजगार सुरू करते हैं और बाखी लोगों को भी रोजगार देते हैं तो इनको सही डंग से सपोर्ट करने के लिए मिसन सक्ती मंत्राले डिपार्टमेंट जो है उरिजा सरकार ने अभी हाली में UNICEF के साथ समझाता किया ताकि एक मोः प्रतिवा प्रोग्राम को लॉंच किया जाके मोः प्रतिवा यानि कि जो घर बैठे लोग हैं वो अपने टैलेंट का प्रयोग करके इस प्रतियोगता में हिस्सा ले सकते हैं और कुछ न कुछ वो अपने आगे देश के लिए कर सकते हैं ताकि जो बच्चे हैं उनको लॉक्डाउं के दोरान इंगेज रखा जा सके नवीन पटनायक जी को अभी हाली में पेटा दोरा Hero to Animal Award दिया गया क्योंकि जहां लोग गरीबों के लिए खाना जुटा रहे थे वहाँ नवीन पटनायक जी ने पस्वों के लिए भी खाना जुटाया चीप मिनिस्टर रवीन पटनायक है गवर्नर गनेशी लाल है कैपिटल सिटी भोवनेश्वर है सेक्रेट फिक पीपल स्टेट ट्री है उडीशा का स्टेट फ्लावर है असोग और स्टेट बर्ड है इंडियन रोलर जबकि स्टेट एनिमल है सामबर हीरन ये इसके बाद आपका हिंदी में है जिसको आप पढ़ सकते हो बाद में अगली जनकरी तब चलते हैं मन्रेगा के तहट अब तक की सबसे बड़ी रासी जो है वो उपलब्द कराई गई अगर आपको 20 अभी जो हाली में निर्मला सीता रामार जी ने गोशना की थी कि 20 लाग करोन रुपए का जो पैकेज है उन्होंने ज़ारी किया है उसमें मन्रेगा अगर रोजगार उपलब्द कराने की योजना है अब आप ऐसा सों सकते हैं कि अगर उनको 202 रुपए प्रती दिन के हिसाब से मिलेंगे तो 100 दिन में उनको 20,000 लम सम उन्हें साल में कम से कम उनको मिलेगा जो उनकी आजीव का चलाने के लिए दिया जाएगा इसके लाब मन्रेगा की अगर हम बात करें तो महात्मा गांदी राष्ट्री गरामी रोजगार गरंटी अधिनियम यानि की और इसको मन्रेगा को भारत सरकातवारा 2005 में राष्टी गरामी रोजगार गरंटी गरंटी अधिनियम 2005 नरीगा जिसे बोला जाता था उसके रूप में प्रस्तुत किया गया था लेकिन 2010 में इसका नाम बदलगर मादमा गांदी राख्टी ग्रामी रोजगार गरंटी अधिनियम कर दिया गया फिलाल मादमा गांदी राख्टी ग्रामी रोजगार गरंटी वो COVID-19 का प्रभाव कम करने की कोशिस है इन कामों में व्रच सिचाही रहेगी व्रच्छारों पर रहेगा बागवानी और आजीव का समधन के लिए वेक्तिकर लापकरी कारियों से समंधित कारियों को पूरा करने पर विसे द्यान दिया जा रहा है तो कितना जो टर्नोवर है जो कितना शंचन किया गया है एक लाख एक हजात पांसो करोण रुपए मनने का उको दिये जा रहे हैं अगली जानगरी है युद्ध पोत बिल्डर गार्डन रीच सिप बिल्डर एंड इंगिनियर्स लिम्टेड ने नौ जून को ICGS कनक लता बरुआ को वितरित किया ICGS इंडियन कोशगार्ड सिप जो है ये इसका नाम रखा गया कनक लता बरुआ का संबन्द असम से है ये 1942 के भारत छोड़ो आंदूलन के दौरान इनको अंग्रेजों ने गोली मार दी थी जिसकी विज़े से इनका जो नाम है वो भारत की प्रमुख स्वतनता सिनानियों में दर्ज हो गया इसके अलाबा ये ऐसा नहीं है कि जो युद्दपोद बिल्डर है गार्डन रिच सिप बिल्डर ये ऐसा नहीं कि पहला जहाज इन्होंने अप्लाई किया है ये उनके द्वारा बनाए गया एक सो पांचवा जहाज है जो भारती तटरच्छक बलको प्राप्त हुआ है और इसके लिए उन्होंने FPV सरंखला के अंतरगत इसको लाँच किया है FPV का फुल फॉर्म है फास्ट पेट्रोल वेसल फास्ट पेट्रोल वेकल काहे के लिए होते हैं ये इसलिए होते हैं ताकि जो भी निगरानी तंतर है उसको मजबूत किया जा सके हैं और समुद्र सीम इंडियन कोश गाड को और भी FPV दिये हैं यानि की फास्ट पेट्रोलिंग वेसल दिये हैं उनका नाम है ICGS प्रियदर्सनी अब प्रियदर्सनी तो आप नहीं पैचान पा रहे होगे लेकिन अगर आपको इंदरा गांधी जी का पूरा नाम पता है तो उनका पूरा नाम थ दूसरा है ICGS एनिबेशन्ट भारती राष्टी कॉंग्रेस की पहली महिला अध्यच थी जो 1917 में भारती राष्टी कॉंग्रेस की अध्यच बनी थी ICGS अमरतकॉर अमरतकॉर राजकुमारी अमरतकॉर आप इन्हें कह सकते हैं ये भारत की पहली स्वास्थ मंतरी है रही जो 10 साल तब भारत की स्वास्थ मंतरी रही तो इनके नाम पर इनको दिया गया है और उसके बाद ये जो चौथा सिप मिला है वो ICGS कनक लता बर्वा के नाम पर दिया गया है और इनिवेशन प्रियत इंद्रा गांधी के होई गया और इनिवेशन 1917 में आपकी कलकता दिवेशन में आपकी अध्याच बनी थी और ये भारती राष्टी कॉंग्रेस की पहली महिला अध्याच है तो हाल फिलाल आपको क्या याद रखना है आपको असम से है और इनको 1942 के भारत छोड़ो अंदलों के दौरान गोली मार दी गई थी तो भारती तट्रचक की इस्थापना सांतिकाल में भारती समुद्र की सुरच्छा करने से उद्दे से 18 गस 1978 को संग के 1777 बल के रूप में की गई थी और इनका जो आदर सिवाक्य है वो है वैं हम रच्छामा यानि हम रच्छा करते हैं इसको याद रखेगा और इसकी थबना 18 गस 1978 को की गई वर्तमान समय में इसको जो डारेक्टर जनरल है वो राजियंदर सीन जी बनाए गए हैं आगली जान का एक जो चलते हैं वैसे ही अगर थोड़ा सा और लेट कर लेते इस यहां उपलब्दी 1853 के बाद पहली बार हासिल की गई है जब देश में भारती रेलवे प्रणाली सुरू की गई थी 2019 में लगवब 1274 मानोयत रेलवे लेवल क्रासिंग को समाप्त कर दिया गया है जो अब तक उच्छतम आकड़ा है तो इस तरीके से भारती रेलवे जो है यहां तो मुझे 16 ही दिखाई दे रहे हैं लेकिन अगर आप किसी और लोगों में देखेंगे तो वहां पे आपको 17 सितारे भी नजर आएंगे तो इस तरीके से यह कुशन भी एक बार क्योंकि आप रेलवे की त्यारी भी कर रहे हो तो यहां पर इस तरीके के कुशन आपको जरूब पता होना चाहिए आगे चलते हैं अगली जनकरी की तरफ अगली जनकरी है रजिनीत कुमार जी को नासा का पब्लिक सर्विस मेडल प्राप्त हुआ है रजिनीत कुमार कौन है अब मैं आपको इतका थोड़ा सा अलग परिशे देता हूँ यह साथ आपको ना पता हो आपको पता है 2013 में भारत ने मंगल मिशन लौँच किया था मंगल मिशन में रोवर की जरूवत थी रोवर को बनाया था वरजीनिया टेक ने वरजीनिया टेक के CEO ही है रजीनीत कुमार जिनको अभी हाली में भारती एरोस्पेस उद्दमी रंजीत कुमार को नासा के कारिकारी नेतुत इंजिनिंग योगदान तखनीकी ऊत्करश्टा और बक्ता निष्ठा के माध्यम से उनके पैसासन के लिए नासा विश्ष्ट सेवा पतक से समानित किया गया है तो ऐसा नहीं है इनका भारत से रिष्टा पुराना नहीं है यह बहुत पुराने से भारत का रिष्टा तिरुवनंद पुरम के रहने वाले हैं यह 30 वर्सों से नासा के साथ जुड़े हुए हैं और उन्होंने अंतर राश्टी अंतर इचे स्टेशनों को उन्नत बनाने में योगदान दिया है उनकी कंपनी जो है यह इस्पेर पार्ट्स वगेरा प्रोवाइड करती है और सासत रोवर जैसे जो भी एक्विमेंट होते हैं उनको बनाने का काम करती है यह वर्जिनिया इस्थित एनलेटिकल मेकेनिक्स एसोसियेट के CEO एमिरिट्स हैं आरके इससे पहले 2002 में नासा ने उनको यह वर्ड दिया था नासा का आप सभी को पताए कि विस्व की सरुस्रेष्ट अंतरिच एजनसी में से एक है नासा नेशनल एरोनाटिक्स एन स्पेस एड्मिनिस्टेशन जिसे संचेप में हम नासा कहते हैं सहित राज अमेरिका की सरकार की इसके वर्दमान समय में जो आपके हेड है वो है जिम ब्रिंडेश्टाइन जबकि इसकी संथापना डेविट आइजन आवर की प्रयासों से एक अक्टूबर 1958 में वासिंटन डीसी संच्टराज अमेरिका में की गई थी आपको पता है कि भारत में जो अभी इधन मानक चल रहा है वो BS4 से सीधे चेंज करके BS6 किया गया है आप सभी को पता होगा सस्ती गाडियां मिली BS4 वालों ने जो एजेंसी डीलर थे उन्होंने गाडियां निकाल दी ताकि उनको नुक्सान ना हो BS4 और BS6 में जो सबसे बड़ा फाइदा ये है कि 50 PPM का उस सर्जन होता है 50 PPM सलफर जो है ये BS4 के इंजनों दोरा उस सर्जित होता है मलब पर दूसर ज़्यादा पहलाता है ऐसे में सर्वोच नियाले ने BS4 के गाड़ियों पर प्रतिबंद लगा दिया और बोला कि एक अपरल 2020 के बाद पूरे देश में जो गाड़ियां चलेंगे वो सिर्फ हो सिर्फ BS6 ही चलेंगे BS6 जो है ये भारत स्टेज मानक है यहाँ पर हमारे BS6 है बारत स्टेज में जो सलफर के पूर्पर देखते हुए बाद सिक्स के जो वहाँ है वह काफी जड़ा इंपॉर्ट है एक बात और ऐसा माना जाता है कि डीजल गारियां होती है वो पेट्रोल गारियों के मुकाबले जादा उस सर्जन करती है लेकिन BS6 इंजन आ जाने के बाद ऐसा नहीं होगा और जैसा इंजन आएगा वैसे इधन की भी आपके शेक्ता होगी तो रिफाइनरी को भी काफी सारा पैसा लगाना पड़ेगा और इस पैसे को लगाने के वेज़े से जो आपको पेट्रोल और डीजल है वो भी मेंगा हो गया तो फिलाल सडक परिवहन और राजमान मंतराले ने किसी भी इधन पेकार के BS6 के जो भी चार पाहिये वहान होंगे उन पर एक हरे रंकी पट्टी लगाने का निर्देश दिया है ताकि दूर से ही पता चल जाए कि जो अगला वहान आ रहा है वो BS6 है और ऐसा हमारे देश में नहीं हो रहा है ऐसा कई देशों में हो बस यह किया है कि हमने हरी पट्टी को लिया है और इसकी जो मुटाई रखी गई है वो एक सेंटिमीटर रखी गई है तो अब ताप पेट्रॉल या संपीडित प्राकदी गैस प्रकार के वहानों को हलके नीले रंका इस्टीकल लगा होता था अब डीजल वहानों में नारंगी रंका होता था लेकिन अब जो भी बियर सिक्स वहान होंगे उन पे सभी पे एक हरे कलर की पट्टी लगाना अनिवार हो जाएगा ये नमबर प्लेट के उपर लगाना होगा अगली जानकरी तब चलते हैं तो राजेस्थान सरकार ने रاج कौशल पोर्टल की शुरुवात की है अब सभी को बदा हे है की बहुत सरे प्रवासी ऐसे हैं जो अपने अपने राज्यों में लोट गए है जो महानगरों में काम कर रहे تھे आपने राज्यों में लोटे के बा राज कॉसल पोर्टल शुरुवात किया है जो कोशिटन आपके स्क्रिन पर था, कि समर्थन मूले पर 수박 गेहु खरीदने वाला राज्य कौन सा बनाया है, तो वह है मंद बदे समर्थन मूले होता है, मिनिमम सपोर्ट प्रई, मिनिमम सपोर्ट प्रई, यानि इससे कम गेहु का जो मूले होगा, वो कोई नहीं लेगा, मतलब कि इससे कम नहीं बेचना है आपको अगर इतना भी आपको नहीं मिला है तो आप सरकार को पूरा गेहूं बेच सकते हैं Let's suppose कि 1000 रुपए कुंटल उन्होंने रखा 1000 रुपए कुंटल का मतलब यह हो गया है कि अगर कोई 1000 रुपए में भी नहीं खरीद रहा है तो आप 1000 रुपए में सरकार को बेच सकते हो, इससे कम में मत बेच हो इससे क्या होता है किसानों को नुकसान नहीं होता तो हाल बिलाल समर्थन मुल पर गेहूं खरीद में मद्ध पदेश देश में अवल राज बना है राज सर्गार ने किसानों को से 1.27 करों टन गेहूं खरीदा है यह देश में खरीदे गए कुल गेहूं का लबब 33 प्रत्सत है खरीदे गए गेह कुल गेहूं में से 118 लाग मीटी टन सुरच्छे तरूप से संक्राहित किया गया है जो खरीदी गई मात्रा का लगवा 95 पिंचान विपिश्चत है इसके लाबा मद्पदेश मुखमंतरी सिवरास जिंग चौहान नीजी ने एक स्ट्रीट वेंडर पंजी करन पोडल और मुखमंतरी सहरी पत्र व्यवसाई उत्थान योजना सुरू की है इसी तरह की ये क्योज़ना पीम ने भी सुरू की थी जिसका नाम ता प्रियम स्वानीदी योजना प्राम पंचायतों के विकास उद्देश के लिए भी 1555 करोण रूपय उन्होंने इस्थांत्रे किया थे। सेहरों में पहले इस्थान पर आया है गायक सुमन कल्यानपूर और संगीर नेदेशक कुलदीप सिंग को अभी हाली में 2017 और 2018 के लिए MP का लता मंगेशकर पुरुषकार पतान किया गया। हेल्थ एथॉर्टी ने बताया यानि के राष्टी स्वास्त अधिकारी ने बताया कि PMJ यानि के प्यधान मंत्री जन्य आरोग योजना के तहत सबसे ज्यादा लाब पहुचाने वाले में MP सबसे उपर आया है। मदबदेश में तीन दिवसी नमस्ते ओर्चा जो मौसव है ये मदबदेश में मनाया गया। और ओर्चा जो है ये बुंदेल खंड की एक जगए है वहाँ से ओर्चा जन्जाती से बिलाउं करता है और उनके सांस्कतिक चीजों को दर्साने के लिए उस्सव है। नमस्ते ओर्चा मौसव जो है ये मदबदेश से समंदित है। मुख मंतरी कल्याण योजना के सुरुवात की थी। आगली चान करी करते हैं कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आपको उस अपरात की सजा मिल जाती है जो आपने नहीं किया। संजीता चानू के साथ भी वही हुआ। आपको याद हो तो जो आपका वाड़ा है उसने पूरी तरीके से रसिया को चार साल के लिए बैन कर दिया है क्योंकि वहाँ की जो डोपिंग एजनसी उसने बहुत जादा प्रेश्टा चार किया था। तो ये फैसला IWAF ने विसो डोपिंग रोधी एजनसी यानि वाड़ा की सिफारिसों के अधार पर किया है। भारतोला संजीता चानू ने सुरू से ही खुद को निदोस्त बता रहे थी। इसके बाद राश्मंडल खेलो की स्वणड पतक विजेता इस खिलाडी ने माफी मागने और मुआवजा देने की माग की है। और जो भी उनका mental harassment हुआ है उसके लिए पूरा-पूरा उन्होंने केस फाइल करने की बात की है। किरंजीत कौर अभी कुछ समय पहले एक मुझे लगता है कि 30 मही को ये न्यूज आई थी कि किरंजीत कौर को भी वाड़ा ने 4 साल का पैदबन लगा दिया है। संजीदा चानू की बात करनें संजीदा चानू मनीपूर की रहने वाली हैं वेट लिफ्टिंग से सम्मझने तो 2014 के राष्मंडल में इन्हों सौन पतक भी हांसिल हुआ था। विस्व मस्तिस का ट्यूमर दिवस हर साल कम मना जाता है आठ जून को तो विस्व मस्तिस का ट्यूमर दिवस हर साल आठ जून को मना जाता है जो विस्व महासागर दिवस के साथ मेल खाता है यानि विस्व महासागर दिवस भी कम मना जाता है वो भी आपका आठ जून को मन आए जाता है साथी मक्तिष ट्यूमर के रोगियों और उनके परिवारों के लिए एक सद्धांजली दी जाती है तो अब बारी है आज के मारे वन लाइनर की सडग परिवानो राजमार्ग मंद्राले ने किसी भी इदन परकार के बियेश शिक्स वहनों के लिए एक किस रंग की पट्टी को अनिवार किया है तो ग्रीन कलर की पट्टी आपको लगानी पड़ेगी अपनी गारी के नंबर प्लेट के उपर 12 सरकार ने वर्तमान वित्ती वर्द 2021 में मन्रेगा के तहट कितने उपए जारी की है तो एक लाग एक हदार पांसो करोड रुपए उडिशा सरकार ने किसको अपने राज यगान का दर्जा दिया है तो बंदे उतकल जन्नी और विस्व मस्तिस ट्यूमर डिवस कम बना जाता है आड़ जून को किस राज जी के सरकार द्वारा राज कौसल पोर्टल और उनलाइन स्रमिक रोजगार विने में के सुरुवात की गई है तो वो है राजिस्थान किसको नासा ने कारेकारी नेता तो इंजिनिंग योगदान तखनीकी उतकष्टा और बोगता निष्था के माध्यम से उनके पैसासन के लिए नासा का विस्थिस्थिवा मडल दिया है तो वरजीनिया टेक के रंजीत कुमार GRSE यानि की गार्डन रीच सिप बिल्डर्स ने अभी हाली में भारती टर्च रच्छक बली यानि इंडियन कोष्ट गार्ड को कौन सा FPV सौपा है तो वो ICGS कनक लता पर हुआ बारती रेलवे के बायान के इंसार सबसे अच्छा सोर अच्छा रिकार्ड उन्होंने कब बनाया तो अपरेज 2019 से लेके माद 2020 के उन्होंने बताया कि दौरान किसी भी रेलवे दुरगटा में किसी यात्री की मौत नहीं हुई 32 संजीता चानू के खिलाफ लगाए गए डोपिंग के आरोपों को उनके नमूनों में एक रुपता नहीं पाए जाने के कार्ण खारिच कर दिया गए यह किस खेल से संब्दित हैं वो वेट लिफ्टिंग से संब्दित हैं साथी मनीपूर से संब्दित हैं समर्धन मूली पर गेवों खरीदने में कौन सा राज यह अवल नमबर पर आया है तो वो है मद्दित और हाल ही में किस राज में ओयल इंडिया लिमिटिट के बागान गैस कोई में तेल के रिशाओ के बाद गैस रिसाओ को रोकने के लिए सिंगापूर के एक फर्म को बुलाए गया है तो वो है असम और राजमार मंताले ने किसी भी इधन पेकार के बिया सिक्स वहनों के किस रंगी पत्टी के लिए बोला है तो गरीन रंगीपत्ती के लिए बोला है बारत सरकार ने वर्दवान वित्ती बस 2021 किसके तौरान बननेगा के तहट कितने रुपए जारी किये हैं एक लाख एक हजार पांसो करोड रुपए उडिशा सरकार ने किसको अपने राजिगान का दर्जा दिया है तो बंदे उतकल जन्नी किसको नासा ने कारेकारी नेतर तो इंजिनी योगदान तखनीकी उतकर्षता और बोगता निष्टा के माध्यब जो उनके प्रसासन के नासा विसिश्ट चेवा मेदल दिया है तो उनका नाम है रंजीत कुमार गार्डन रीच सी बिल्डर्स इंजिनियर लिम्टेड ने इंडियन कोर्ट कार्ड को कौन सा फास्ट पेट्रोल वेसल सोपा है तो वो है अब तक इन्होंने 105 जाहज इंडियन कोर्ट कार्ड के लिए बनाए है भाती रेलवे के बयान के अंसार कौन सा किस वर्स उन्होंने सबसे अच्छा सुरच्छा रिकॉर्ड बनाया है तो अपरेल 2019 से लिके मार्थ 2020 के बाती रेलवे बोड के अध्यच कौन है विनोत कुमार याद हो याद रखेगा अठारा जोन है नया जोन मनाया है साउथ कोस्ट रेलवे भारती संगीता चानू ने के खिलाफ लगाएगा है डोपिंग के आरोपो को उनके नमूनों में एक रुपता नहीं पाए जाने के कारण खारिच का दिया है यह किस खिल से संबंदित हैं व पागजान टेल का कुऊंँ वहाँ पर इसमें आग लग गई है काफी समय से एक गैस रिसाफ हो रहा था लेकिन उसमें कोई ध्यान नहीं दिया गया तो यह असम सरकार असम राज में हो और किन सरकार से मदद मांग रही है असम सरकार लगाता किस राज सरकार दोरा राज को सरकार पोर्टल शुरू किया गया है तो राज से याद रखेगा राजिस्थान तरकार दोरा समर्थन मूल पर गयों खरिद में कौन सा राज अवल नंबर पर आया है तो वो है आपका मदद पदेश तो दोस्तों यह है आज के हमारे इंपोर्टेंट करेंट अपेस और उमी